नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Hindipedia में एक और प्रश्नोत्तरी के साथ उपस्थित हुए हैं। आज की प्रश्नोत्तरी में सामान्य हिंदी से महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर उपस्थित हुए हैं। आज की प्रश्नोत्तरी का विषय है क्रिया। क्रिया से उन प्रश्नों को लेकर आए हैं जो परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज की प्रश्नोत्तरी में पहला प्रश्न है, काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? काम का नाम, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, क्रिया विशेषण। तो आपका सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर का चयन करें, क्रिया। आपका सी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। अर्थात यहाँ परिभाषा आप समझ सकते हैं कि क्रिया किसी वाक्य में जो कार्य को संबोधित करे, कार्य को समझाए, वह क्रिया होती है। यहाँ सीधे लिखा गया है काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न होगा, क्रिया वाक्य में किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? वह कल दिल्ली जा रहा है, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, अचानक बिजली कौंध उठी, कल वे आने वाले हैं। स्वाभाविक है, यहाँ क्रिया का वर्तमान रूप पूछा गया है, तो वर्तमान रूप क्या होगा आपको पढ़ने से समझ में आ रहा है। मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, यह कंटिन्यूअस अभी वर्तमान में हो रहा है। वह कल दिल्ली जा रहा है, मतलब अभी जाएगा, गया नहीं है। अचानक बिजली कौंध उठी, इसका तात्पर्य है कि बिजली कौंध चुकी है, कौधी है लेकिन वो कौंध उठी, कौंध चुकी है। कल वे आने वाले हैं, इसमें भी तो आपका सही विकल्प यहाँ हो रहा है, सही विकल्प बी, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, बी विकल्प आपका सही हो जाएगा। वर्तमान काल में जो क्रिया है बी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, चिड़िया आकाश में उड़ रही है, इस वाक्य में उड़ रही है क्रिया किस प्रकार की है? अब यहाँ क्रिया का रूप पूछा गया है कि उड़ रही है क्रिया किस प्रकार की है। अकर्मक क्रिया है, सकर्मक क्रिया है, समापिका है, असमापिका है। अब यहाँ क्रिया के दो शब्द नए आपको मिल रहे हैं, समापिका और असमापिका। तो आप ध्यान से इनको देखेंगे, क्रिया के असमापिका रूप क्या है और असमापिका रूप क्या है। तो अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया, समापिका और असमापिका। यह प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा भी जाता रहा है। यह परीक्षा एसआई सब इंस्पेक्टर परीक्षा 2002 में भी पूछा गया है। तो आप इसको ध्यान से लेंगे, इसको ऐसे ही नहीं जाने देंगे कि इसको देखेंगे 2002।
2002 में पूछा गया एसआई परीक्षा में, एसआई परीक्षा में। तो यहाँ पर सही विकल्प है आपका अकर्मक क्रिया। ए विकल्प सही हो जाएगा, ए विकल्प आपका सही हो जाएगा, अकर्मक क्रिया। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण, कारक, धातु, इनमें से कोई नहीं। इसके लिए एक दोहा भी है, क्रिया तो वह रूप है जिसमें कार्य ही होए, हंसना खाना करना कार्य अनेक समोय। धातु रूप से क्रिया बनती है। यहाँ पर सी विकल्प आपका सही हो जाएगा, धातु रूप। सी विकल्प आपका सही, मूल रूप को धातु कहते हैं, जिसमें ना प्रत्यय लगाकर क्रियाएं बनती हैं। इसी तरह से अगला प्रश्न है, वाक्य में जहां कर्म की आवश्यकता नहीं होती वहां क्रिया होगी। जहां कर्म की आवश्यकता नहीं होती तो सीधी सी बात है वहां अकर्मक क्रिया होगी। वहां कौन सी क्रिया होगी? अकर्मक क्रिया होगी। जहां पे कर्म की आवश्यकता नहीं होगी वहां अकर्मक, जहां कर्म की आवश्यकता होगी वहां सकर्मक। जहां एक क्रिया एक कर्म वाली क्रिया होगी एक कर्मक, जहां दो कर्म वाली क्रिया होगी द्विकर्मक। इस तरह से आप ध्यान देंगे, यहाँ पर आपका विकल्प ब सही है, अकर्मक। ब विकल्प आपका सही है, अकर्मक। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, मोर नाचता है वाक्य में क्रिया है, सकर्मक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, अकर्मक क्रिया, अपूर्ण। इस तरह से यहाँ ध्यान देखें कि मोर नाचता है वाक्य में क्रिया है। अब कुछ क्रियाएं ऐसी होती हैं जो अकर्मक होती हैं, जैसे आना, जाना, जगना, सोना, उदय होना, अस्त होना, ये क्रियाएं सदैव अकर्मक होती हैं। इसी तरह से मोर नाचता है, यह क्रिया भी अकर्मक है, यह क्रिया भी अकर्मक है। आपका सी विकल्प यहाँ भी सही है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, नरेश मैदान में दौड़ रहा है, वाक्य में क्रिया है, अकर्मक, सकर्मक, पूर्ण सकर्मक, प्रेरणार्थक। अब यहाँ है नरेश मैदान में दौड़ रहा है तो आना जाना, दौड़ना, ये सभी अकर्मक क्रियाएं होती हैं। ए विकल्प आपका सही है, अकर्मक। ए विकल्प आपका सही है, अकर्मक। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न होगा, द्विकर्मक क्रिया होगी। राम गरम चाय पिलाता है, पक्षी आसमान में बहुत ऊंचा उड़ रहे हैं, सीमा नरेश को खाना खिलाएगी, उसे घर में चार बजे तक काम करना है। इस तरह से आप यहाँ देख रहे हैं तो सही विकल्प आप क्या कहेंगे? यहाँ द्विकर्मक क्रिया है तो द्विकर्मक क्रिया कैसे बनती है? द्विकर्मक क्रिया होगी, पंछी आसमान में बहुत ऊंचा उड़ रहा है। उड़ना और रहना, यहाँ दो क्रियाएं एक साथ प्रयोग हुई हैं, इसलिए आपका यहाँ बी विकल्प सही हो जाएगा। द्विकर्मक क्रिया है, उड़ना और रहना, उड़ रही है, जा रही है, खा रही है, खाना रहना, इस तरह जो क्रियाएं प्रयोग हों वह द्विकर्मक क्रियाएं कहलाती हैं। आपका बी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। बी विकल्प अपना सही कर सकते हैं, द्विकर्मक क्रिया। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, जिस क्रिया के कार्य का फल कर्ता पर नहीं पड़कर कर्म पर पड़ता है उसे क्या कहते हैं? अब कर्ता पे ना पड़ के कर्म पर पड़ता है तो स्वाभाविक है, सरल शब्दों में आप कह सकते हैं कर्ता पर जब प्रभाव नहीं पड़ेगा और कर्म पर पड़ेगा उसे सकर्मक क्रिया कहेंगे। तो आपका बी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा, सकर्मक क्रिया। इसी तरह से अगला प्रश्न है, जिस किस वाक्य में क्रिया भूतकाल में नहीं है? किस वाक्य में क्रिया भूतकाल में नहीं है? वह पढ़ रहा था, उसने पढ़ाई की है, यह पढ़ने वाला है, उसने पढ़ाई कर ली थी। अब यहाँ भूतकाल में पूछा गया है, कौन सा ऐसा वाक्य है जिसमें क्रिया भूतकाल में है? तो क्रिया को भूतकाल में कैसे लिखना है? वह पढ़ने वाला है, वह पढ़ने वाला है, न तो पढ़ रहा है, न तो पढ़ाई की है, न तो उसने पढ़ाई कर ली थी, अभी पढ़ने वाला है। आने वाले समय में जो कार्य होता है उसे भूतकाल कहते हैं। तो सी विकल्प आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कौन शब्द क्रिया नहीं है? अब यहाँ पूछा गया है कौन सा शब्द क्रिया नहीं है? गिरवाना, बिछौना, चलाना, लिखवाना। तो यहाँ जो बिछौना शब्द है इसमें ना शब्द लगा है, लेकिन यह एक तरह से कपड़े आदि के बारे में कहा गया, जो बिछाया जाए, जो लगाया जाए bed आदि पर, उसे बिछौना कहते हैं। तो बिछौना यहाँ क्रिया नहीं है। बी विकल्प आपका सही है, बी विकल्प आपका सही है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अनुकरणात्मक क्रिया नहीं है। अनुकरणात्मक क्रिया नहीं है। फड़फड़ाना, मिमियाना, झुठलाना, हिनहिनाना। यहाँ पे फड़फड़ाना, एक पंछी है वो फड़फड़ा कर उड़ जाता है तो दूसरे पंछी भी उड़ जाते हैं, अनुकरण करके उड़ जाते हैं। मिमियाना, कोई बकरी मिमियाती है तो दूसरी बकरी भी मिमियाने लगती है। घोड़ा हिनहिनाता है तो दूसरे घोड़े भी हिनहिनाने लगते हैं। लेकिन झुठलाना, अगर कोई किसी को झुठला देता है तो जरूरी नहीं कि दूसरे भी झुठलाने लगे। इस तरह से सी विकल्प है जो अनुकरणात्मक नहीं है, आपका सी विकल्प सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर अगर बात करें, अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द सकर्मक क्रिया है? यहाँ सकर्मक क्रिया की बात करना है। रोना, चिल्लाना, सोना, लिखना। तो स्वाभाविक है आपका उत्तर मिल गया है। इसमें लिखना जो है सकर्मक क्रिया है, रोना नहीं है, चिल्लाना नहीं है, सोना सकर्मक क्रिया नहीं है, लिखना ही सकर्मक क्रिया है। आपका सी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगले प्रश्न पर बात करें तो अगला प्रश्न है, रचना की दृष्टि से क्रिया के कौन से भेद हैं? रचना की दृष्टि से क्रिया के कौन से भेद हैं? सकर्मक क्रिया, सक, अकर्मक और सकर्मक क्रिया, एक कर्मक और द्विकर्मक क्रिया, नाम धातु संयुक्त और प्रेरणार्थक क्रिया, इनमें से कोई नहीं। अब रचना की दृष्टि से अगर देखें तो क्रिया के तीन भेद मुख्य रूप से हैं, नाम धातु, संयुक्त और प्रेरणार्थक। नाम धातु, संयुक्त और प्रेरणार्थक। आपका सी विकल्प बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न पर चलें, बात करें तो अगला प्रश्न इस तरह से है, जहां एक क्रिया के समाप्त होने के एकदम बाद दूसरी पूर्ण क्रिया के होने का बोध होता है, वहां पहली क्रिया को क्या कहते हैं? पहली क्रिया को क्या कहते हैं? जैसे सर्वेश्वरी पढ़कर सोई, सर्वेश्वरी जो है पढ़कर सोई, पहले पढ़ी फिर सोई उसे। क्रियार्थक क्रिया, तात्कालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, पूर्वकालिक, पूर्णकालिक क्रिया और पूर्वकालिक क्रिया। इस तरह से यहाँ ध्यान देने की बात है। इसमें ध्यान क्या दे सकते हैं कि जहाँ एक कार्य समाप्त हो तुरंत बाद दूसरी, दूसरा कार्य हो, तो वहां पर पूर्वकालिक क्रिया अर्थात एक कार्य समाप्त कर दिया गया तब दूसरा कार्य शुरू किया जा रहा है, तो वहां डी विकल्प आपका सही करते हुए कह सकते हैं पूर्वकालिक क्रिया। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, जिस क्रिया की रचना संज्ञा, सर्वनाम अथवा विशेषण के आधार पर की जाती है उसे क्या कहते हैं?
संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के आधार पर। पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं, प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं, सकर्मक क्रिया कहते हैं, नाम धातु क्रिया कहते हैं। तो यहाँ परिभाषा भी आपको क्लियर हो जाएगी कि किस क्रिया की परिभाषा है यह, जो परिभाषा लिखी गई है। जिस क्रिया की रचना संज्ञा, सर्वनाम अथवा विशेषण के आधार पर की जाती है उसे नाम धातु क्रिया कहते हैं। नाम धातु क्रिया की परिभाषा भी आप याद कर लेंगे, यहीं पर वो परिभाषा दी गई है, नाम धातु क्रिया कहते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा ऐसा वाक्य है जिसकी क्रिया कर्ता के लिंग के अनुसार नहीं है? कर्ता के लिंग के अनुसार नहीं है। राम आता है, घोड़ा दौड़ता है, लड़की ने पुस्तक पढ़ी, लड़की जाती है। अब यहाँ पूछा गया है ऐसी कौन सी क्रिया है जिसका कर्ता के लिंग के अनुसार नहीं है, क्रिया कर्ता के लिंग के अनुसार नहीं है। तो यहाँ देखें, लड़की ने पुस्तक पढ़ी, लड़की ने पुस्तक पढ़ी, यहाँ पर आपका क्रिया कर्ता के लिंग के अनुसार नहीं है। लड़की ने पुस्तक पढ़ी, तो आपका सही विकल्प हो जाएगा सी। सी विकल्प अपना सही कर सकते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, संयुक्त क्रिया किसे कहते हैं? संयुक्त क्रिया किसे कहते हैं? जब दो या दो से अधिक क्रियाएं मिलकर किसी पूर्ण क्रिया का बोध कराती हैं, या जहां कर्ता कार्य को स्वयं न करके किसी दूसरे से करवाता है, या जब किसी क्रिया से पहले दूसरी क्रिया की जाती है, इनमें से कोई नहीं। ये विकल्प तो गलत है। जब क्रिया से पहले दूसरी क्रिया की जाती है तो पूर्वकालिक क्रिया होती है। जहां कर्ता कार्य को स्वयं न करके किसी दूसरे से करवाता है, प्रेरणार्थक क्रिया होती है। जब दो या दो से अधिक क्रियाएं मिलकर किसी कार्य को क्रिया का बोध कराती हैं, किसी पूर्ण क्रिया का बोध कराती हैं, तो वहां पे संयुक्त क्रिया होती है। इस तरह से आपका ए विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है? अब यहाँ भूतकाल की पहचान करनी है कि क्रिया किसमें सामान्य भूतकाल में है। उसने पुस्तक पढ़ी, उसने पुस्तक पढ़ी है, उसने पुस्तक पढ़ी थी, उसने पुस्तक पढ़ी होगी। यहाँ पर चार विकल्प आपको दिए गए हैं।
इसमें पूछा गया है किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है। यह प्रश्न भी कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, जैसे 2002 में बैंक परीक्षा में पूछा गया है। तो यहाँ पर जो सामान्य भूतकाल है उसने पुस्तक पढ़ी, सामान्य भूतकाल क्या होगा? उसने पुस्तक पढ़ी। आपका ए विकल्प सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो इस तरह से है, आकाश ने पत्र लिख लिया, वाक्य में क्रिया है अपूर्ण, संयुक्त, अकर्मक, प्रेरणार्थक। आकाश ने पत्र लिख लिया, यहां पर देखें क्या है, आकाश ने पत्र लिख लिया, वाक्य में क्रिया है संयुक्त क्रिया, अपूर्ण क्रिया, अकर्मक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया। तो यहां पर सही विकल्प आपका हो रहा है संयुक्त क्रिया। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, जिस क्रिया को कर्ता स्वयं न करके दूसरों को करने के लिए प्रेरित करता है उसे कहते हैं आज्ञार्थक, प्रेरणार्थक, संयुक्त, इनमें से कोई नहीं। उस क्रिया को प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। उस क्रिया को क्या कहते हैं? प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। आपका बी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, मंगलेश ने बहन से राखी बंधवाई। अब रेखांकित पद में क्रिया है तो पद कोई रेखांकित इसमें दिया नहीं गया, तो कैसे आप रेखांकित पद ढूंढेंगे? तो सुरेश ने बहन से राखी बंधवाई, यहाँ जो है बधवाई शब्द जो है रेखांकित है, बधवाई शब्द रेखांकित है, ऐसा मानकर इसको हल करना है। तो इसमें क्या है? प्रेरणार्थक क्रिया है, आज्ञार्थक क्रिया है, अकर्मक क्रिया है या पूर्वकालिक क्रिया है। तो सही चीज है यहाँ पर प्रेरणार्थक क्रिया है, क्योंकि उसने राखी बधवाई है न कि स्वयं बांधी है। आ विकल्प आपका सही हो जाएगा। ए विकल्प सही करते हुए आप प्रेरणार्थक क्रिया सही कर सकते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, गुरुजी के कहने पर छात्र तत्काल लिखने लगे। गुरुजी के कहने पर छात्र तत्काल लिखने लगे, अर्थात त्वरित लिखने लगे, तुरंत लिखने लगे। वाक्य में रेखांकित पद है, संबंध बोधक अव्यय है, क्रिया विशेषण है, निपात है, समुच्चय बोधक अव्यय है। ये चार विकल्प दिए गए हैं। इन चार विकल्प में कौन सा विकल्प आपका सही होगा? सही विकल्प का चयन करें और उत्तर आप सही करके अपना अभ्यास पूर्ण करें, ताकि आपको अपनी तैयारी का यह हिस्सा भी अच्छे से प्राप्त हो सके। तो यहाँ पर देखिए, गुरुजी के कहने पर छात्र तत्काल लिखने लगे हैं, तो ये क्या है? क्रिया विशेषण।
यहाँ क्या है? वाक्य में रेखांकित पद, रेखांकित पद क्या है? क्रिया विशेषण। लिखने लगे, तत्काल, तत्काल क्या है? क्रिया विशेषण के रूप में प्रयोग हुआ, जो क्रिया की विशेषता बता रहा है। बी विकल्प आपका सही हो जाएगा। तत्काल क्रिया विशेषण है, जो तत्काल शब्द यहाँ है वह क्रिया विशेषण है, क्रिया की विशेषता बता रहा है। अगले प्रश्नों पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, विस्फोट अत्यंत भीषण था, वाक्य में क्रिया है, प्रेरणार्थक क्रिया है, अपूर्ण क्रिया है, द्विकर्मक क्रिया है, संयुक्त क्रिया है। तो आप देखें ध्यान से, चारों विकल्प को पहचाना करें। पहचान जब हो जाएगी तो कभी उत्तर गलत करके नहीं आएंगे। प्रश्नों को रट कर जाएंगे तो उत्तर गलत हो जाएंगे, लेकिन जब प्रश्नों की समझ हो जाएगी, पहचान हो जाएगी, उत्तर आपका कभी गलत नहीं होगा। हम चाहते हैं, Hindipedia चाहता है हमेशा आप समझ कर प्रश्नों का उत्तर दिया करें। यहाँ पर विस्फोट अत्यंत भीषण था, वाक्य में क्रिया है प्रेरणार्थक, अपूर्ण, द्विकर्मक, संयुक्त। एक मिनट का समय है, जल्दी से बताएं। ठीक है, चलिए सही उत्तर देते हैं। यहाँ पर अपूर्ण क्रिया है, विस्फोट अत्यंत भीषण था, अत्यंत भीषण था, वाक्य में क्रिया अपूर्ण है। इस तरह से बी विकल्प आपका सही हो जाएगा, बी विकल्प सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, मैं अपने मित्र की बात से थोड़ा थोड़ा सहमत हूं। यहां पर रेखांकित पद है थोड़ा थोड़ा, यह थोड़ा थोड़ा पद रेखांकित है, वाक्य में क्रिया विशेषण है। अब यहाँ थोड़ा थोड़ा सहमत हूं, वाक्य में क्रिया विशेषण क्या है? नया नया, सहसा, थोड़ा थोड़ा, भयंकर। तो स्वाभाविक है, रेखांकित पद आपको दिख रहा है थोड़ा थोड़ा, यह क्रिया की विशेषता बता रहा, तो यही आपका पद जो है थोड़ा थोड़ा क्रिया विशेषण हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, नट रस्सी के ऊपर करतब दिखा रहा है, वाक्य में प्रयुक्त क्रिया विशेषण का प्रकार है। अब रस्सी के ऊपर करतब दिखा रहा है नट, करतब दिखाने वाला नट जो गांव आदि में आता रहता है, रस्सी आदि लेकर, ढोलक आदि लेकर आते हैं और गली मोहल्ले में अपना करतब दिखाते हैं और उसके आधार पर अपनी आय करते हैं। ऐसे नट कौन सा करतब दिखा रहा है? रस्सी के ऊपर। कालवाचक, रीतिवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक। क्रिया विशेषण का प्रकार, तो यहाँ क्रिया विशेषण का जो प्रकार है स्थानवाचक, रस्सी के ऊपर बताया जा रहा है, नट रस्सी के ऊपर करतब दिखा रहा है, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, रीत काल क्रिया विशेषण का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? मेरा दादाजी कम सुनते हैं, बैलगाड़ी धीरे धीरे चलती है, मैं यहाँ अभी आया हूँ, घर के सामने पार्क है। ये चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प आपको बताना है। रीतिवाचक क्रिया विशेषण का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है?
धीरे धीरे, रीति क्या शब्द है यहाँ? धीरे धीरे, धीरे धीरे शब्द रीति है, स्वाभाविक है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। बैलगाड़ी धीरे धीरे चलती है, धीरे धीरे शब्द यहाँ रीतिवाचक है, धीरे धीरे। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है? काला कुत्ता भौंक रहा है, क्रिया विशेषण का प्रयोग बताना है। सभी छात्र बैठे हैं। शेर हिंसक जानवर है, सुशीला बहुत बोलती है। यह चार प्रश्न आपको दिए गए, चार विकल्प दिए गए हैं। इस चार विकल्प में आपको क्रिया विशेषण की पहचान करनी है। क्रिया विशेषण क्या होगा? सुशीला बहुत बोलती है, जो शेर हिंसक जानवर है, सभी छात्र बैठे हैं, काला कुत्ता भौंक रहा है। तो यहाँ पर सही विकल्प आपका है क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है। निम्नांकित वाक्यों में किसमें क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है? तो आपका डी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। सुशीला बहुत बोलती है, बोलने की बोलना क्रिया है और उसकी विशेषता बहुत। बोलना क्रिया है, उसकी विशेषता है बहुत। अगर यहाँ कहेंगे शेर हिंसक जानवर है तो यहाँ विशेषण प्रयोग हुआ है, ना कि क्रिया विशेषण प्रयोग हुआ है, क्योंकि जानवर की विशेषता बताई जा रही, जानवर एक तरह की संज्ञा है। इस तरह से यहाँ सीधे सी बात है, विशेषण का प्रयोग हुआ। तो इस पर ऐसे प्रश्नों को बहुत समझना होता है। एक बार तो मन कहता है कि यही सही होगा, लेकिन जब रुक कर समझ कर प्रश्नों को हल करता है वह जरूर सही करता है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह संबंध बोधक अव्यय का है? अब यहाँ संबंध बोधक अव्यय की बात की जा रही, कौन सा समूह संबंध बोधक अव्यय का है? बार बार, बिल्कुल, शायद, तेज पहला विकल्प है। दूसरा विकल्प है द्वारा, सामने, दूर, विरुद्ध। तीसरा है अन्यथा, ताकि, अर्थात, परिणाम स्वरूप। तो याद आ गया आप सभी को। इसी तरह से अगला है अरे, उप, धिक, ठीक। संबंध बोधक अव्यय द्वारा, सामने, दूर, विरुद्ध, आपका भी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। संबंध बोधक अव्यय का प्रयोग हुआ है। के द्वारा, के सामने, से दूर, के विरुद्ध आदि शब्द लगते हैं संबंध बोधक में। यही विकल्प आपका सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। हमें सफलता मिलने तक प्रयास करना चाहिए। हमें सफलता मिलने तक प्रयास करना चाहिए। हमें वाक्य, हमें सफलता मिलने तक प्रयास करना चाहिए। वाक्य में संबंध बोधक अव्यय है। यहाँ प्रश्न है संबंध बोधक अव्यय है, संबंध बोधक पूछा गया है, संबंध बोधक अव्यय बताना है। संबंध बोधक इसमें बताना है, हमें होगा, तक होगा, प्रयास होगा, करना होगा।
जी जल्दी हल करें। तो यहाँ पर अगर वाक्य में देखें संबंध बोधक अव्यय होगा तक, हमें सफलता मिलने तक। तक शब्द जो आया बी विकल्प आपका सही हो जाएगा। तक शब्द जो आया है यह संबंध बोधक अव्यय का है, तक। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, संबंध बोधक परसर्ग अव्यय का प्रयोग निम्नलिखित में से किस वाक्य में हुआ है? यहाँ भी संबंध बोधक की बात की जा रही है। आप ध्यान से देखें, सुजाता अंदर बैठकर पढ़ रही है, घर के अंदर पानी आ गया है, मोहित आगरा पहले जाएगा, शिखा सहसा चिल्ला पड़ी। यहाँ भी आपको संबंध बोधक अव्यय के बारे में बताना है कि संबंध बोधक अव्यय का प्रयोग निम्नलिखित में से किस वाक्य में हुआ है। तो ध्यान से देखिए, घर के अंदर पानी आ गया है, घर के अंदर, के बाहर, के अंदर, के द्वारा, इस तरह से जो होते हैं संबंध बोधक होते हैं, याद रखना है। आपका बी विकल्प सही हो गया है। इसी तरह से आज की प्रश्नोत्तरी कैसी लगी, आपको प्रश्नोत्तरी अच्छी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करके हमें बताएं किस विषय पर और प्रश्नोत्तरी आपको चाहिए, आप किस परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, जिस परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं उसको भी लिखकर बताएं ताकि उससे रिलेटेड विषय से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को ला सकें। आज इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।